पूरे देश को जगजोर कर रख देने वाली घटना उज्जैन रेब केस से जुड़े कई सवाल जो सभी के मन में उठ रहे हैं कि बच्ची उज्जैन पहुंची कैसे? सीम शिवरा सिंग चोहान के अकाउंट से दावा क्या ग्या था कि आरोपी का एनकाउंटर हुआ है पीडिद 12 साल की बच्ची का इलाज अभी बी इन दौर के स्पताल में चल रहा है पीडिद बच्ची सतना की है और परिश्वा देने के लिए घर से निकली हुई थी बच्ची की गुमशुदगी की रिपोर्ट परिवार ने सतना के पुलिस स्टेशन में कराई थी बच्ची का परिवार उसकी तलाश कर रहा था तभी सोशल मेडिया पर वाइरल वीडियो से परिवार जनों को इस घड़ना की जानकारी मिली तब तक पुलिस भी पीडिद बच्ची को प्रियाग राज का मान चुकी थी वाइरल वीडियो में बच्ची अर्द नंगन हालत में सभी से मदद की गोहाल लगाती दिख रही थी उजयन पुलिस को जब ये जानकारी मिली कि बच्ची सतना के पास एक गाउं की रहने वाली है तब सतना पुलिस संपर्क किया गया और परिवार को जानकारी दी गई दरसल पीडिद बच्ची के ही किसी रिष्चदार ने उसे वाइरल वीडियो में सडकों पर गूमते देखा और परिवार को इसकी जानकारी दी उसके घरवालों ने बताया कि बच्ची आठवी कक्षा में पढ़ती है और परिक्षा देने के लिए अपने स्कूल से निकली थी लेकिन वो घर वापस ही नहीं लोटी उज्यन पुलिस ने जगटना के मुख्य आरोपी आटो ड्राइवर भरत सोनी को ग्रफतार कर लिया 38 साल के आरोपी ने अपना पराद कबूल कर लिया है और पुलिस ने पीड़ता के खून से सने कपड़े भी बरामत कर लिये हैं अभी भी ऐसे कई सवाल है जिनके जवाब मिलना बागी है पुलिस अभी ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि लड़की सतना से जैन कैसे पहुची क्या वो अकेली थी या उसके साथ कोई और भी था इस मामले के आरोपी भरा सोनी के पिता से मीडिया ने बात की आरोपी के पिता का कहना है कि उनके बेटे ने घिनोना काम किया और उन्हें शर्म सार किया इतना ही नहीं आरोपी ने पुलिस की गिरफ्त से भागने की कोशिश भी की और इस कोशिश में वो कंक्रीट की दिवार से टकरा कर घायल हो गया इससे पहले मीडिया में खबरे थी कि आरोपी का एंकाउंटर हुआ है लिकिन एक वरिष्ट पुलिस इंस्पेक्टर ने इस बात से इंकार किया कि आरोपी पुलिस फायरिंग में घायल हुआ है दरसल शुकरवार की सुभा मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान के कारेले ने अपने सोशल मीडिया काउंट पर इससे उलट बयान देते हुए कहा था कि आरोपी पुलिस एंकाउंटर में घायल हो गया है बाद में सीम के सोशल मीडिया काउंट से ये मैसेज डिलीट कर दिया गया मतलब आरोपी का एंकाउंटर नहीं हुआ था वो टक्रा कर गिर गया था और घायल हुआ था NBT Online Report